अपनी पिछली मूवी की तरहां ये मूवी भी काफी disturbing है अगर आप disturbing scenes को पसंद नहीं करते तो ये वीडियो आपके लिए नहीं है लेकिन सारे movie black and white है भीरा में दिखाया चाता है एक आदमी जो human centipede movie को अपने laptop पर देख रहा होता है उस आदमी का नाम Martin होता है जो तकरीबन 40 साल का होता है और दिखने में काफी मोटा होता है उसे अज़्दमा भी होता है और हर कोई उसे useless समझता था कि वो एक बेकार इंसान है वो लेंडन के एक parking lot टूल पर काम करता था और कई दफ़ा रिवाइंड करके वो human centipede movie देख चुका था फिर अचानक से वो parking के cctv footage में हलचल को महसूस करता है जब वो गोर करता है तो देखता है कि parking में एक यंग कपल है जो आपस में जगड रहे होती है उसमें लड़के का नाम इयान होता है और उसके पास उसके फादर की कार होती है जिसकी चाब भी वो गुम कर चुगा होता है मार्टिन लोही का एक रॉड छिलाती है। जब मार्टिन उसे देखता है तो उसके पेक में बी एक गोली मार देता है। और फिर उस्के लोहे के राट से उन दोनों की सरों पर भी वार कर देता है और वो फोरन बेहोश होजस जाते है। फिर मार्टिन वहाँ पर अपने गाड़ी लेकर आता है, वो दोनों को उसमें डालता है, और दुबारा अपने केविन में आकर Human Centipede Movie देखना शुरू कर देता है, मार्टिन के पास एक बुख भी होती है, वो उसमें सिर्फ Human Centipede Movie की पिक्चर्स और उसकी एक्टरस की इमिज् इसके बाद मार्टिन एक सीजर लेता है, और यान की फ्रेंड के कपड़ी पहले तो उससे काड़ता है, और उसके बाद सारे उसके कपड़ी उतार देता है, तब फोरन मार्टिन के पास acting management company की call आती है, वो मार्टिन को कहते हैं कि सैंटी पीप की actors London की audition के लिए नहीं आ सकत और आज ही उसने डॉक्टर से appointment भी लिए हुई थी, और इसके बाद उसकी मदर वहाँ से चली जाती है, अपनी मदर की जाने के बाद, वो फिर से अपनी बुक को देखता है, और कपड़े पहन कर बाहिर आ जाता है, सबसे पहले वो जो काम करता था, वो ये था, कि उसका प उसके साथ sexually abuse करते थी, जिस पर children diets वालों ने उसके फादर को jail बिजवा दिया था, लेकिन इसका responsible मार्टिन की मदर फिर भी मार्टिन को भी समझती थी, मगर उसके डॉक्टर को भी इस बात का ज्यादा असन नहीं था, क्यूंकि वो भी मार्टिन की mental illness का फाइदा उठा कर क वो मार्टिन और खुद को जान से मार डाले, तभी अचानक से उन लोगों की घर के उपर वाले फ्लोर से loud music की आवाज आती है, जिससे मार्टिन की मदर को काफी disturbance होती है, और वो चट को पेटना शुरू कर देती है, और वो शोर उपर रहने वाले लोग सुन लेते हैं, वह पर द्रसल एक aggressive bodybuilder रहता है, वो आते ही मार्टिन को काफी मार पीट करता है, और फिर वहाँ से चला जाता है, मार्टिन काफी जखमी हो जाता है, इन सब के बाद भी काफी मर्दबा मार्टिन, human centipede देख चुका था, और वो डक्टर जोसेफ की जरहें ट्रेट करता है, और उसी की तरह का lab court पहनता है, फिर वो एक्टर जोसेफ की surgery drawing को अपनी book में copy करता है, फिर एक दिन वो अपने parking lot में एक couple को kidnap करता है, जिसकी wife pregnant होती है, उनके बाद वो दो और लड़कें को kidnap करता है, और उसी घर में लेकर आता है, जहां उसने बाकी लोगों को रखा हुआ सबसे पहले तो वो उनके cloths को remove करता है, और उने एक सीधी line में नीचे लेटा देता है, इतनी hard working करने के बाद, अचानक से Martin को अज्दमा का attack होता है, वो अपने pump से medicine देता है, और अपने normal हालक में वापीस आ जाता है, तभी फोरन फिर से acting management company की call आती है, और अब वो लोग कहते हैं कि सैंटी पीड मुवी की actor एचली यनी audition के लिए आने को ready है, और वो लेंडन आने वाली है, वो लोग ऐसा इसलिए करते हैं, क्योंकि इससे कुछ अर्सा पहले, Martin उन लोगों को बता चुका होता है, कि वो director क्वेंटन टोरेंटो का agent है, और डारेक्टर टोरेंटो, जब Martin अपने घर पहुचता है, तब वो देखता है कि उसकी मदर उसे मारने की कोशिश कर रही है, लेकिन Martin अपनी मदर की इरादे समझ जाता है, Martin की मदर को उसके bed के नीचे से वो book मिल जाती है, जिसमें human centipede की सारी details लिकी होती है, और उसी book में Martin ने 12 लोगों के साथ human centipede वाले operation का भी जिकर किया था, तब उसकी माँ उसके इरादे समझ जाती है, वो काफी उसे में आ जाती है, और उस book को पार देती है, ये देखकर Martin काफी upset हो जाता है, फिर Martin अपना लैब कोट पहनता है, और अपने सेंटीपीट्स जो कि उसने पाले होते है, उनसे अपनी मद मदर को कटवाता है, और फिर अपनी मा की सरफ पे काफी रॉड मारता है, और मोके पे ही उसकी मदर की बाड़ी के साथ लच करता है, और जब उपर फ्लोर वाला बॉड बेधर वहां पर पहुचता है, तो वो उस रॉड से उसे भी जखमी कर देता है, ये सब करने की बाद, वो अपने पार्टिन टूल में अपने गोली मार देता है और एपने ड्राइवर और वहां से एक और लड़की को भी किड्नैप करता है और उन्हें अपने घर जो कि तो इसने रेंट पर लिए होते हैं बहाँ भी उसके पास और वो ही पेंटिंग निकालता है मार्टिंग के पास वहाँ पर पूरे 12 लोग हो चुके होते हैं और वो डाक्टर जोसेफ की तरह ही एक यूमेन सेंटिपीट का मॉडल बनाने जा रहा था और मौके पर ही उसकी मौत हो जाती है ये इंसिडेंट देखकर मार्टिंग काफी अपसेट हो जाता है इसके बाद वो उस प्रेग्रेंग लेडी को छोड़कर बाकि सब को यूमेन सेंटिपीट की तरहां जोडता है और सबसे आगे यानी थी और वो भी डॉक्टर की तरहां यानी कोई फीट करवाता था लेकिन वो नहीं खाती फिर वो एक पाइप और एक फरल लेता है और उसके जरीए यानी के मूँ में खाना डालता है और फोरान उसके पास खॉल आती है मार्टिन कॉल पर था तपीछे से यानी जोड़ जोड़ से चिला रही थी जिसे वो काफ़ी डिस्टर्ब हो गया और वो एकेंची लेता है और यानी की जुबान कार देता है और उसे काफ़ी ब्लेडिंग होती है Martin सब को Lexative की injection देता है जिससे उन्हें lose motion लग जाते है और एक injection वो constipation की मरीजों को देता है जिसे कि उनका पेट साफ हो जाए और देखते ही देखते हैं उन सब लोगों को motion लग जाते है पहले तो Martin इस मंज़र को काफी enjoy करता है लेकिन ये मंज़र काफी disturbing था काफी गंदा सीन था और ये देखकर Martin को भी vomiting लग जाती है तब ही वो pregnant lady जो centipede का हिस्सा नहीं थी उसे pain होता है वो भाग कर बाहितकार में आकर बैठ जाती है और गाड़ी में ही उसका बच्चा हो जाता है और अंदर Martin का वो centipede जो कि एक दूसरे से अलग हो रहा था क्यूंकि वो तोट रहा था और सब लोग एक दूसरे से जुदा हो रहे थी ये देखकर Martin शडीर घुस्से में आ जाता है और वो एक एक करके सब की गलों को काट कर उने मार रहा होता है और जब Martin यानी को मारने उसके पास आता है तो वो उसकी टांगों के बीच में मारती है और उसे नीचे गिरा दीती है वो एक फनल लेती है और Martin की वैक साइड पर वो उसके पालिंग होई centipede को वहाँ पर छोड़ देती है और उसके जैसा अपना centipede बनाना चाहता था लेकिन ये experiment वो पूरे 12 लोगों के साथ करना चाहता था जो कुछ भी Martin ने किया या तो वो उसकी imagination हो थी या भी उसने सच में ही एक centipede बना दिया था और दुबारा अपने काम पर आके जो उसकी फेवरेट मूवी यानी humans centipede उसको देख रहा है